हेलो दोस्तों, आरपीएससी और ugc net में भक्ति काल के अंतर्गत जो संप्रदाय आते हैं उनको आज हम एक सारणी के द्वारा देखेंगे। इससे आपको उनके जो मत हैं, उनके जो नियम हैं, एक ही टेबल के अंदर आप उनको जान पाओगे और याद करने में आसानी रहेगी। देखिए, इसमें सबसे पहले जैसे अद्वैतवाद है, जिसके संस्थापक कौन थे? शंकराचार्य, जिनका जन्म केरल में हुआ था आठवीं शताब्दी में। इनका क्या है सिद्धांत? अद्वैतवाद। सबसे पहले क्या आएगा? अद्वैतवाद। द्वैत के आगे आ, आ कैसे शुरू होता है, इस तरह याद करना। हमारी जो हिंदी वर्णमाला है उसके अंदर सबसे पहला अक्षर क्या है? अ है। और सबसे पहला क्या होगा? ऐसे ही शुरू होगा, तो अद्वैतवाद कौन है? शंकराचार्य जी, आठवीं शताब्दी में। अद्वैतवाद में इन्होंने ब्रह्म का स्वरूप क्या माना? जो ब्रह्म है उसका स्वरूप क्या माना? निराकार माना। तो आपने याद रखना है, अगर प्रश्न आता है कि अद्वैतवाद में ब्रह्म का स्वरूप क्या है? निराकार है। जगत को क्या मानते हैं? मिथ्या मानते हैं, झूठा मानते हैं, ठीक है, अद्वैत के अंदर। और शंकराचार्य जगत को मिथ्या मानते हैं। और जीव और ब्रह्म में संबंध क्या है? जीव और ब्रह्म में संबंध क्या है? अद्वैत, वही जो इनका सिद्धांत है अद्वैत, माया का पर्दा पड़ा हुआ है, ठीक है, जो संसार पे जीवों पर माया का पर्दा पड़ा हुआ है। और उसके बाद ये जो ब्रह्म है उसकी प्राप्ति कैसे होगी, ईश्वर की प्राप्ति कैसे होगी? ज्ञान के द्वारा, ब्रह्म ज्ञान के द्वारा, तत्व ज्ञान के द्वारा, जो शंकराचार्य का सिद्धांत था। और उसके बाद हम इनको जो प्रसन्न, प्रच्छन्न, प्रच्छन्न बौद्ध भी कहा जाता है, क्योंकि जो इनके गुरु के जो गुरु थे वो एक बौद्ध थे, कि बौद्ध धर्म से दीक्षित थे, तो इन्हें प्रच्छन्न बौद्ध भी कहा जाता है शंकराचार्य को, अगर इस तरह क्वेश्चन भी आ जाता है। उसके बाद आता है देखिए अद्वैतवाद के बाद विशिष्ट, जैसे कहते हैं वेरी वेरी इंपॉर्टेंट हो जाता है, तो विशिष्ट, ए के बाद विशिष्ट द्वैतवाद, द्वैतवाद तो पहले था, विशिष्ट द्वैतवाद आएगा। और इसके जो संस्थापक माने जाते हैं वैसे तो श्री, इसको जो विशिष्ट द्वैतवाद है उसको श्री संप्रदाय भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? श्री संप्रदाय। और इसके रंगनाथ मुनि, इनका जो समय था आठ सौ चौबीस से नौ सौ चौबीस, लगभग सौ साल ये जीवित रहे रंगनाथ मुनि, ठीक है, संप्रदाय। पर अगर प्रश्न में आता है, अगर ये सीधा श्री संप्रदाय के उसमें रंगनाथ मुनि है तो रंगनाथ मुनि हमें लगाना है। पर विशिष्ट द्वैतवाद के जो प्रवर्तक हैं, जिन्होंने अच्छी तरह काम किया, सुदृढ़ किया इस सिद्धांत को, रामानुजाचार्य हैं। कौन है विशिष्ट द्वैतवाद के? रामानुजाचार्य, ठीक है। अब रामानुजाचार्य को दक्षिण में विष्णु का अवतार भी माना जाता है, शेषनाग का अवतार, लक्ष्मण का अवतार, इस तरह जो है क्या माना जाता है रामानुजाचार्य को। रामानुजाचार्य ने जो द्विज जाति के ही लोगों को ज्ञान या भक्ति के मार्ग पर अपने जो है संगठन है इसमें सम्मिलित करते थे। जो शूद्र होते थे या जो निम्न वर्ग के व्यक्ति होते थे उनके लिए भक्ति का अलग विधान था, परंतु जो है इन्होंने ज़्यादातर द्विज लोगों को ही अवसर दिया। ये विष्णु, सबसे पहले तो विष्णु का अवतारवाद है विशिष्ट द्वैतवाद में है, जैसे विशिष्ट वैसे विष्णु वैसे विशिष्ट द्वैतवाद, तो आपने ऐसे याद रखना है, ठीक है। उसके बाद जगत को ये क्या सत्य मानते थे, ठीक है, जगत को क्या मानते थे? सत्य मानते थे। जगत जो है सत्य है। विशिष्ट द्वैतवाद के अंतर्गत क्या आता है, क्या है? जगत सत्य है। और जीव और ब्रह्म में जो संबंध है इनके अभिन्न, और जीव और जो ब्रह्म है वो अभिन्न है, उनमें कोई अंतर नहीं है, ये बात मानते हैं। पर साथ में किंतु क्या है, ब्रह्म जो, जो ईश्वर है उसकी जो सत्ता ये विशिष्ट मानते थे, प्रमुख मानते थे। जब प्रलय आएगा, जैसे कामायनी हम पढ़ते हैं ना प्रलय, तो उसमें क्या जीव और जगत ब्रह्मा में स्थान ग्रहण करेंगे। जो जीव और जगत है वो ब्रह्म में स्थान ग्रहण, ईश्वर में स्थान ग्रहण करेंगे। ये इसमें जीव ब्रह्म की संबंध में धारणा थी। तो इस टेबल से आप बिल्कुल आसान से, आसानी से दो जो दो मत है उनमें अंतर कर सकते हैं कि किसमें क्या कहा गया है। और इसमें जो ब्रह्म के ईश्वर की प्राप्ति है वो भक्ति के द्वारा की जा सकती है, भक्ति है इसमें, ठीक है। उसके बाद द्वैता द्वैतवाद, विशिष्ट आ गया, विशिष्ट के बाद क्या आएगा, द्वैता द्वैतवाद। द्वैत जो दो बार आ रहा है, इस तरह आपने यहाँ रखना, पहले क्या था, ए था, अद्वैतवाद, फिर विशिष्ट द्वैतवाद। इस तरह क्वेश्चन आ जाता है कि आपको सीक्वेंस में लगाना है, अद्वैत इस तरह पांच छह दे देंगे, उनमें से कौन सा पहले आया, तो पहले आया, ऐसे याद रखना है। फिर विशिष्ट आया, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, विशिष्ट, विशिष्ट है, फिर द्वैता द्वैतवाद, फिर दो बार हो गया, ये जो विशिष्ट था वो दो बार हो गया। तो इस, इसके जो जो द्वैता द्वैतवाद है उसको सनकादि संप्रदाय भी कहा जाता है, और इसके जो संस्थापक हैं निम्बार्काचार्य हैं, ठीक है। इसका ये मान्यता है कि जब से सृष्टि बनी थी तब से संप्रदाय ये मान्यता है कि है, पर जो निम्बार्काचार्य का समय बताया गया ग्यारह सौ चौदह ईस्वी से ग्यारह सौ बासठ ईस्वी। निम्बार्काचार्य इनका जैसे इनके एक कहानी प्रचलित है, जब इनके घर में एक साधु आते हैं, जैन संत आते हैं, उनकी ये होता है कि वो सूरज ढलने के बाद भोजन नहीं करते, तो ये भोजन बनाते हैं परंतु सूरज ढल चुका होता है, तो क्या होता है कि ये वो भोजन करते हैं, उनको बुरा लगता है, तो ये क्या करते हैं, इनके आंग, घर के आंगन में नीम का वृक्ष था और उस वृक्ष पर ये क्या करते हैं, उनको सूरज का दिखा देते हैं, तो इसी कारण निम्बार्काचार्य इनका नाम पड़ा, निम्बार्क जो नीम पर सूरज को दिखा दे, ठीक है। सनकादि कहा जाता है, सनकादि संप्रदाय भी कहा जाता है द्वैता द्वैतवाद को, और विशिष्ट द्वैतवाद को श्री संप्रदाय भी कहा जाता है, ठीक है। तो ये आपने ध्यान रखना। अब इसमें क्या है, सबसे पहले देखिए जो द्वैता द्वैतवाद है वो राधा और कृष्ण युगल रूप में पूछते हैं, राधा कृष्ण को, ठीक है। इसमें जैसे अद्वैतवाद में जगत को मिथ्या माना गया था, विशिष्ट में सत्य माना गया था, द्वैता द्वैत में भी सत्य, सत्य है, ठीक है, द्वैता द्वैत में भी सत्य है, ठीक है। इस जगत क्या है उसको सत्य मानते हैं। और इसी तरह जो ईश्वर और जीव का जो संबंध है वो क्या है, अभिन्न है, ठीक है, इसमें भी है, किंतु इसमें क्या है, संसारिक दृष्टि से भिन्न है। वो जो संसार जो समझता है वो अलग समझता है, अलग संज्ञा देता है। और क्या है, प्रलय के समय इसमें वही बात है, जब सृष्टि का विनाश होगा तो क्या है, वो ईश्वर में सम्मिलित हो जाएंगे, जैसे कृष्ण और गोपिया का उदाहरण देते हैं ये, ठीक है। और युगल शक्ति के रूप में क्या, जो ईश्वर की प्राप्ति है, ब्रह्म की प्राप्ति है, वो युगल शक्ति की उपासना से ही हो सकती है, युगल शक्ति राधा कृष्ण, ठीक है, इसमें ये रहेगा। उसके बाद द्वैतवाद, द्वैता द्वैत में से द्वैत हट गया, ठीक है, आपने यहाँ द्वैत दो बार द्वैत था, वहां से एक हट गया द्वैतवाद। इसके मध्वाचार्य, इनका समय था ग्यारह सौ सतानवे से बारह सौ छिहत्तर ईस्वी। और द्वैतवाद को जो ब्रह्म संप्रदाय भी कहते हैं, ठीक है, ब्रह्म संप्रदाय भी कहते हैं। इसमें क्या है, विष्णु की, सबसे पहले विष्णु किसमें हुई थी अवतारवाद का, विशिष्ट द्वैतवाद में। इसमें क्या है, विष्णु की और उनकी जो पत्नी लक्ष्मी है वो उनकी शक्ति है, ठीक है, जिससे संसार का संचालन होता है, ठीक है। जगत की जो सृष्टि है, जगत का जो निर्माण है, वो विष्णु की जो शक्ति है वो भी उनके साथ उनकी अर्धांगिनी के रूप में क्या लेती है, जन्म लेती है। और इसमें क्या जगत क्या है, सत्य। अभी आपने ये देखना है जगत सत्य किस किस सिद्धांत ने माना, विशिष्ट ने माना, ठीक है, द्वैत द्वैत ने माना और द्वैतवाद ने माना, ठीक है। इन तीनों ने क्या माना है, क्या माना है, सत्य माना जगत को। और ये जो द्वैतवाद है ये क्या कहता है कि जीव और जीव में भेद है, जीव जगत भी अलग अलग, अंतिम स्थिति में भी भेद है। तो ये हर चीज में क्या भेद मानते हैं। और जगत की सृष्टि जो है शक्ति के द्वारा होती है, जो लक्ष्मी है उसके द्वारा होती है।
इसने क्या है, जो भक्ति के द्वारा ईश्वर को प्राप्त कर सकते हैं। भक्ति के द्वारा किसको, देखो इसमें भी देखो ना, ब्रह्म को विष्णु था और इसमें भी विष्णु था, देखो, और जहां विष्णु था वहां भक्ति के द्वारा, विष्णु को ऐसे याद कर लेना कि जो ब्रह्म की प्राप्ति है वो विष्णु भक्ति के द्वारा हो सकती है, जो विष्णु की प्राप्ति है ब्रह्म तो भक्ति के द्वारा हो सकती है, आपने याद रखना है। और राधा कृष्ण का क्या है, युगल उपासना से प्राप्त हो सकते हैं। अब आ जाता है शुद्ध द्वैतवाद। वैसे तो ये शुद्ध द्वैतवाद जो है इसे रुद्र संप्रदाय भी कहते हैं। विष्णु स्वामी तेरह सौ ईस्वी में इसके संस्थापक है, परंतु जो कार्य है, जो इस संगठन को आगे लेके गया वो वल्लभाचार्य जी हैं, सूरदास जी के गुरु हैं, ठीक है। तो वल्लभाचार्य जिनका चौदह सौ अठहत्तर ईस्वी इनका जन्म माना जाता है सूरदास के समान। तो इनके जो है कृष्ण को इन्होंने सर्वप्रिय माना है, ठीक है। और जो इन्हें जगत का आकार जो है, जगत का जो आकार है वो क्या माना है, सोने के कुंडल के समान। अब ये क्वेश्चन आ जाए, सोने के कुंडल के समान किसने किस सिद्धांत में माना, शुद्ध द्वैतवाद। शुद्ध का मतलब शुद्ध हो गया, वही अद्वैत की जो है झलक आती है इसमें, ठीक है, अद्वैत की झलक सी आती है, ठीक है। पर इसमें क्या है, जो शंकराचार्य हैं वो बिल्कुल ही हर चीज़ को नकार देते हैं, वो सिर्फ ज्ञान जो क्या है निर्गुण धारा की तरह ब्रह्म ज्ञान पे ही ध्यान देते हैं, वो क्या है सगुण भक्ति को महत्व नहीं देते शंकराचार्य। पर ये है, ये क्या करते हैं, कृष्ण जगत की जो है, देखिए जीव ब्रह्म का संबंध क्या है, जगत की सृष्टि करते हुए भी ईश्वर अलिप्त रहता है, ईश्वर उसमें लिप्त नहीं रहता। जैसे जो कमल होता है कीचड़ से क्या होता है, अलग रहता है, ठीक है। इसी तरह क्या है, जगत की सृष्टि करते हुए भी ईश्वर जो कृष्ण है वो अलिप्त है, उनको कोई अगर उन्हें जन्म भी लेना पड़ता है ना, तो इस, इसमें ये कहना चाह रहा है ये, अगर ईश्वर को जन्म भी लेना पड़ता है ना तो वो माया के अधीन नहीं होते, ठीक है। वो माया के अधीन होके या माया उन पर प्रभाव डालती है, इस वजह से ईश्वर जन्म नहीं लेते, वो क्या होते हैं, अलिप्त होते हैं, ठीक है, माया को अपने अधीन करके ही जन्म लेते हैं। तो इसमें ये है। और जो इसमें ब्रह्म या ईश्वर की प्राप्ति है वो प्रेम भक्ति, और वो भी जो भक्ति है प्रेम भक्ति है वो कैसे प्राप्त होती है, कृष्ण के अनुग्रह से। इसका मुख्य अनुग्रह, पुष्टि, ठीक है, इसलिए पुष्टि मार्ग बोल देते हैं ना, अनुग्रह से ही प्राप्त की जा सकती है। इस तरह आप देख सकते हैं, इस टेबल से आप बिल्कुल ही पता लग सकता है कि किस सिद्धांत में किस संबंध के बारे में क्या कहा गया है, और इससे आप क्वेश्चन आसानी से कर सकते हैं। मिलते हैं अगले कक्षा में, धन्यवाद।